दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त MANOJ KUMAR MISHRA, एक फिलोसोफर और astrologer. मैं आप सभी लोगों का अपने YouTube channel ASTRO AAURA WORLD में हार्दिक स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जो टॉपिक इस समय मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं वो क्या है, शनि का वक्री होना और जो भी हमारी लग्न है, 12 की 12 लग्न है, उसके ऊपर इसका किस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे कन्या लग्न वालों के लिए ये जो शनि वक्री हो रहे हैं उनके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यदि आपके जन्म की kundali में यह 6 का अंक लिखा हुआ है तो ये kundali किसकी कहलाएगी, कन्या लग्न वालों की कहलाएगी। अब यहाँ पर जो टॉपिक है वो क्या है, शनि का वक्री होना। शनि वक्री हो रहे हैं कुंभ राशि में, कुंभ राशि में ही वक्री हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो शनि की समय एट प्रेजेंट पोजीशन चल रही है, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में चल रहे हैं। 30 जून को ये पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में ही, मतलब कुंभ राशि में ही 25 डिग्री से क्या हो जाएंगे, वक्री पोजीशन में चले जाएंगे। राशि का कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। और ये जो आपकी कुंभ राशि पड़ रही है ये कहां पड़ रही है, छठे भाव में पड़ रही है। तो कन्या लग्न वालों के लिए ये जो परिवर्तन, ये जो परिवर्तन शनि का हो रहा है, कहां पर हो रहा है, उनके छठे भाव में हो रहा है। छठा भाव किस चीज का होता है, रोग, ऋण और शत्रु का भाव होता है, संघर्ष का हाउस होता है। अब देखिए, सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि शनि हमारे जीवन में क्या है। मतलब अगर हम अपने जीवन में दुख, दर्द, पीड़ा, संघर्ष वगैरह देखते हैं तो ये किसको कहते हैं हम, शनि को इसका कारक ग्रह मानते हैं। शनि को हम लोग काल के रूप में भी देखते हैं। काल मतलब टाइम, समय, जिसमें हम लोग आजकल चलते हैं। तो ये हमारा काल भी है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह भी है हमारे लिए। जैसे हम कहते हैं ना कि समय की कदर करो, तो ये समय क्या है, शनि है। अगर हम हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की बाधाएं आ रही है, जैसे बाधा का मतलब कोई काम हम करना चाहते हैं उसमें हम सफल नहीं हो रहे, डिले हो रहा है वो काम, तो ये सारा जो देर करने वाला ग्रह है वो भी कौन सा है, शनि है। अब हम लोग बात करते हैं शनि की उन, उन बातों की जिसके लिए, जैसे अगर हम जीवन में मान, मान प्रतिष्ठा पद वगैरह ये प्राप्त करते हैं, बहुत ज्यादा धन प्राप्त करते हैं, वो भी कैसे होता है, शनि के कारण ही होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट ग्रह है जो इस समय वक्री पोजीशन में आ रहे हैं। 30 जून से लेकर 15 नवंबर तक का इनका ये समय रहेगा। हालांकि अक्टूबर में जाकर ये अपना नक्षत्र का परिवर्तन करेंगे और शतभिषा नक्षत्र में भी आएंगे, वो एक अलग चीज हो गई। अब बात कहने का मतलब यह है कि छठा हाउस हमारे जीवन में किस चीज का है, रोग, ऋण, शत्रु का है। अब देखिए, जब जब शनि वक्री होंगे तो इसकी तीव्रता बढ़ जाएगी, मतलब इसके जो फल हैं वो कैसे हो जाएंगे, थोड़ा तेज हो जाएंगे। अब मान लीजिए 30 जून से पहले पहले हम बहुत सारी ऐसी चीजों से उलझे हुए थे कि जिसके अंदर हमें सफलता नहीं मिल रही थी, तो इसमें क्या होगा, सफलता मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। दूसरी बात ये मैं आपसे यहां जरूर कहूंगा कि यहां पर कहीं भी किसी भी प्रकार से आपके ऊपर ये नहीं हो रहा है कि आपको काम करने की क्षमता आपकी कम हो जाएगी, नहीं, यहां पर आपको काम करने का बोझ, जिसे हम कहते हैं ना।
आपके पास ज्यादा काम आना शुरू हो जाएगा, ज्यादा आपके जीवन में थोड़े से संघर्ष बढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये संघर्ष को बढ़ाने वाला हाउस है। तो इस तरीके से आपको यहाँ ये समझना है कि इस समय जैसे छठे हाउस को हम क्या देखते हैं कि जैसे अभी हमारी किसी से कोई छोटा मोटा भी झगड़ा हो गया तो वो कहाँ जाएगा, कोर्ट कचहरी तक चला जाएगा। तो दोनों बातों को हमें समझना है कि इस समय ये जो टाइम हमारा 15 नवंबर तक का जाएगा वो हमारे जीवन में थोड़ा सा संघर्ष बढ़ाएगा, काम का लोड बढ़ाएगा, ये दोनों चीजें आप समझिए। लेकिन इसके साथ साथ ही ये जो छठा हाउस है इसमें क्या है कि हमारी जॉब वगैरह का हाउस भी है, जहां हम लोग काम करते हैं उसका हाउस भी है। तो दोनों तरीके से आप सोच कर देखिए कि अगर मान लीजिए आपकी कोई पदोन्नति हो जाती है और आपके ऊपर काम का बोझ बढ़ जाता है, मतलब आपको किसी बड़े पद पर भेज दिया जाता है और तब आपके ऊपर लोड बढ़ता है, तो आपके लिए शनि यहाँ पर क्या है, एक अच्छा काम करेंगे। और अगर आपके ऊपर मान लीजिए कोई कोर्ट केस चल रहा है, इस तरीके की बात है, तो उसमें भी आपका बहुत सारा समय खर्च कराएंगे। तो ये आप लोगों के लिए छठे हाउस से संबंधित चीजों के जो परिणाम है, जो सिस्टम है, उसके भाव में बढ़ोतरी करने का ये काम करेंगे। तो शनि का यहां पर मेन चीज आपके लिए क्या रहेगी, जीवन में संघर्ष बढ़ाएगा। अगर आपके पास कोई जॉब नहीं है आपको जॉब दिलवाएगा। अगर आप किसी भी फील्ड से जुड़े हुए हो, मतलब छठा हाउस किस चीज का है, सेवा का हाउस भी है। देखिए ये सेवा कौन सी सेवा है, अगर हमें शनि को यहां ठीक रखना है तो ये सेवा किस प्रकार की सेवा है, जिस चीज में के भी आप मास्टर हो, मतलब जिस चीज को आप ये समझते हो ना कि ये एक ऐसा ज्ञान है या मेरे पास एक ऐसा टैलेंट है, तो उससे अगर आप अपने नीचे काम करने वाले लोगों की थोड़ा सेवा करते हैं, मतलब उसके अगेंस्ट कोई पैसा नहीं लेते हैं, अनकंडीशनल जो आपका एक ऊर्जा है अगर आप उसको डोनेट करते हैं, तो यहां पर शनि क्या करते हैं, हमें अच्छे परिणाम देना शुरू कर देते हैं। जैसे कि हमारे नीचे जो काम करने वाले लोग हैं उनका हम थोड़ा ख्याल रखना शुरू कर दें, तो ये सारी चीजें अगर हम अपने जीवन में लाते हैं, उसको ऐड करते हैं, तो यहां पर शनि हमें एक अच्छा परिणाम देना शुरू करेंगे। और साथ में मैं आपसे ये भी कहना चाहूंगा कि इस समय जो भी लोग आपके नीचे काम करने वाले लोग हैं, मान लीजिए आप ऑफिस में कोई बॉस हैं, तो एक चीज का आप जरूर ख्याल रखिए, आप बॉस जब ही हैं, मतलब आपकी, आपका आदेश जब ही माना जाता है जब नीचे आप, जो आपके नीचे काम करने वाले लोग हैं उनके ऊपर, उनको भी आप ट्रस्ट करो और उनका भी आप सम्मान करो। ये चीज आपको जरूर समझनी है, नहीं तो शनि क्या करेगा, यहाँ थोड़ा अहंकार की वृद्धि करेगा। और अगर आप ये सोचते हो कि मेरे अंदर थोड़ा अहंकार की वृद्धि हो रही है, उसी समय उसी पल रुक जाना कि मेरे से गलती हो रही है, मुझे अपने साथ काम करने वालों की रेस्पेक्ट करनी है और उनको भी साथ लेकर चलना है, उनको भी आगे बढ़ाना है। लेकिन ये बात किसी भी तरीके से पॉलिटिक्स के अकॉर्डिंग नहीं होगी कि अगर मैं इनकी ये सेवा करूंगा तब मुझे ये लाभ होगा, ऐसा नहीं, वो अनकंडीशनल भाव से होगी। मतलब आपको उनको आगे बढ़ाने में जो भी प्रयास करना है उसकी परिणाम की चिंता नहीं करनी है, बस आपको उनको आगे बढ़ाना है। तो ये क्या होगा, तब आपको जाकर इसका एक अच्छा पॉजिटिव परिणाम देखने को मिलेगा। लेकिन मैं आपसे हमेशा क्या कहता हूं कि शनि किस बात के, शनि ग्रह किस बात का कारक है, कर्म करने का, कर्म करने के लिए बाध्य करता है। आपके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां भी आएंगी इस वाले दौरान 15 नवंबर तक, तो उन जिम्मेदारियों को आपको निभाना है और जीवन में आगे बढ़ना है। साथ साथ ये भी देखना है कि 30 जून से पहले काम करने में जो हमारे अंदर इस तरीके की बात आ रही थी कि मैं मैं वाली ईगो वाली बात आ रही थी, उस चीज को थोड़ा सा हटाइए और अपना अवलोकन कीजिए। और जैसे ही आप इस बात पर पहुंचोगे कि जो लोग मेरे नीचे काम करने वाले वही तो हमारे हाथ पैर हैं, तब आप ये देखोगे कि आप अपने जीवन में ये जो 15 तारीख तक का जो समय है इसका आप पॉजिटिव रूप में पूरा का पूरा उपयोग कर पाओगे। तो ये हुआ हमारा कन्या लग्न वालों के लिए कि शनि का जो वक्री पोजीशन में जाना है उनके लिए किस प्रकार का परिणाम लेकर आएगा। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों ने इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.